नमस्कार दोस्तों, उत्तराखंड मंथली करंट अफेयर की वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज के इस वीडियो लेक्चर में हम मई 2023 के जितने भी इंपॉर्टेंट उत्तराखंड करंट अफेयर के क्वेश्चन हैं उन सभी को डिस्कस करने वाले हैं। ये हमारा मंथली करंट अफेयर का वीडियो आपको मंथली प्रोवाइड होता है। बीच में डिसकंटिन्यू होने के कारण जो है कुछ मंथ का वीडियो हमने अपलोड नहीं किया था और अभी हमने इसको फिर से कंटिन्यू कर दिया है। अगर आपने हमारी वीडियोज़ नहीं देखी हाल फिलहाल में जो अपलोड हुई हैं, जैसे जून और जुलाई का करंट अफेयर और अगस्त का करंट अफेयर हम अपलोड कर चुके हैं, तो आज हम मई का डिस्कस करेंगे। इसके बाद हम अप्रैल मंथ का करंट अफेयर डिस्कस करने वाले हैं। ठीक है, तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। पहले क्वेश्चन है, देहरादून से दिल्ली के बीच उत्तराखंड की पहली वंदे भारत ट्रेन का उद्घाटन कब किया गया? तो वंदे भारत ट्रेन की बात करें, पहली बार अगर भारत में बात करें 2019 में इसकी शुरुआत होती है 2019 में, और पहली वंदे भारत ट्रेन दिल्ली से वाराणसी के मध्य जो है चलाई गई थी 15 फरवरी 2019 को। ठीक है, अभी देखिए उत्तराखंड की पहली वंदे भारत ट्रेन की बात करें तो ये चलाई जा रही है दिल्ली से देहरादून के मध्य और इसकी शुरुआत हुई है मई 2023 में। 25 मई 2023 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए जो है दिल्ली से देहरादून के बीच चलने वाली वंदे भारत ट्रेन का उद्घाटन किया गया। इस उद्घाटन समारोह में रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव और उत्तराखंड के मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी मौजूद थे। तो ये वंदे भारत ट्रेन देहरादून के रेलवे स्टेशन से दिल्ली के आनंद विहार टर्मिनल तक चलेगी। ठीक है, दिल्ली का जो आनंद विहार टर्मिनल स्टेशन है वहां तक ये चलने वाली है। इन दोनों स्टेशन के मध्य वंदे भारत ट्रेन चलेगी। 25 मई 2023 से इसकी शुरुआत हो चुकी है, तो ये आपको याद रखना है। बढ़ते हैं आगे अगले प्रश्न की ओर। नेक्स्ट है, हाल ही में तुंगनाथ मंदिर को राष्ट्रीय स्मारक घोषित किया गया है। तुंगनाथ मंदिर उत्तराखंड के किस जनपद में स्थित है? इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर सी। तुंगनाथ मंदिर 5 केदारों में से एक है और ये उत्तराखंड के रुद्रप्रयाग जिले में स्थित है। ये भारत का ही नहीं दुनिया का सबसे ऊंचा शिव मंदिर है। ठीक है, सबसे ज्यादा ऊंचाई पर स्थित शिव मंदिर है और इसको हाल ही में राष्ट्रीय महत्व का स्मारक घोषित किया गया है। केंद्र सरकार के द्वारा एक अधिसूचना जारी की गई है। तो ये आपको याद रखना है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। एग्जाम में क्वेश्चन यही आ सकता है कि हाल ही में या 2023 में किस मंदिर को राष्ट्रीय महत्व का स्मारक केंद्र सरकार द्वारा घोषित किया गया है। तो आपको याद रखना है तुंगनाथ मंदिर, जो कि रुद्रप्रयाग जनपद में स्थित है। नेक्स्ट है, हाल ही में किसे अंतर्राष्ट्रीय साहित्य भूषण सम्मान 2023 से सम्मानित किया गया है? अंतर्राष्ट्रीय साहित्य भूषण सम्मान 2023 ये सम्मानित किया गया है रमेश पोखरियाल निशंक को। ऑप्शन नंबर सी इसका सही जवाब है। रमेश पोखरियाल निशंक को हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय साहित्य भूषण सम्मान 2023 से सम्मानित किया गया है।
रमेश पोखरियाल निशंक की बात करें तो ये भारत के शिक्षा मंत्री रह चुके हैं और इससे पहले उत्तराखंड के पूर्व मुख्यमंत्री रह चुके हैं और वर्तमान में जो है सांसद हैं हरिद्वार लोकसभा सीट से। इतना आपको इनसे याद रखना है। बढ़ते हैं आगे अगले प्रश्न की ओर। नेक्स्ट है, हाल ही में किन्हें सुंदरलाल बहुगुणा की द्वितीय पुण्य स्मृति पर 21 मई को हिमालय प्रहरी सम्मान 2023 से नवाजा गया? हिमालय प्रहरी सम्मान 2023 ये दिया गया हाल ही में 21 मई को विजय जरधारी को। ऑप्शन नंबर 20 का सही जवाब है। देखिए विजय जरधारी की बात करें तो इनको कहा जाता है बीज बचाओ आंदोलन का प्रणेता। इनके द्वारा 90 के दशक में बीज बचाओ आंदोलन की शुरुआत की गई थी, इसलिए इनको इसका प्रणेता कहा जाता है। ठीक है, और 2023 में इनको एक सम्मान दिया गया है जिसका नाम है हिमालयी प्रहरी सम्मान, जो कि सुंदरलाल बहुगुणा की स्मृति में दिया जाता है 21 मई को, और इस साल सम्मान विजय जरधारी को दिया गया है। 2022 में सम्मान दिया गया था धूप सिंह नेगी को, ये भी आपको याद रखना है। अगर हम बात करें सुंदरलाल बहुगुणा की तो ये एक पर्यावरणविद थे और इनको 2009 में पद्म विभूषण पुरस्कार से भी सम्मानित किया जा चुका है। 21 मई 2021 को इनका निधन हो गया था और 21 मई को ही इस पुरस्कार को दिया जाता है जिसका नाम है हिमालयी प्रहरी सम्मान। बढ़ते हैं आगे अगले प्रश्न की ओर। नेक्स्ट है, 23 मई को उत्तराखंड राज्य सरकार ने पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए किस राज्य के साथ समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? तो उत्तराखंड ने देखिए एक MOU sign किया है और ये MOU sign किया है उत्तराखंड ने गोवा के साथ। ठीक है, ऑप्शन नंबर सी इसका सही जवाब है। ये उत्तराखंड के मुख्यमंत्री हैं और यहाँ पर ये हैं गोवा के पर्यटन मंत्री। ठीक है, तो इनका जो है एक MOU sign हुआ है दोनों राज्यों का, गोवा और उत्तराखंड का, पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए, संख्या को बढ़ाने और पर्यटन सुविधाओं के विकास के लिए दोनों राज्यों के मध्य जो है एक MOU sign किया गया है। तो एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है कि उत्तराखंड ने पर्यटन के लिए जो है किस राज्य के साथ MOU sign किया है, किस राज्य के साथ समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं, तो ये किए हैं गोवा के साथ। बढ़ते हैं आगे अगले प्रश्न की ओर। नेक्स्ट है, उत्तराखंड में एकल महिलाओं को स्वरोजगार के लिए राज्य सरकार परियोजना लागत पर कितना प्रतिशत सब्सिडी देने की घोषणा की गई है? तो एकल महिलाओं को स्वरोजगार के लिए जो है 75%, ऑप्शन नंबर ए इसका सही जवाब है। उत्तराखंड की महिला सशक्तिकरण एवं बाल विकास मंत्री ने इसकी घोषणा की है कि एकल महिलाओं को स्वरोजगार के लिए 75% जो है सब्सिडी दिया जाएगा। विभागीय मंत्री ने बताया कि 50,000 से 2 लाख रुपए तक की परियोजना पर यह सब्सिडी मिलेगी। ठीक है, बढ़ते हैं आगे अगले प्रश्न की ओर। नेक्स्ट है, 18 मई 2023 को उत्तराखंड सरकार ने सड़कों को गड्ढा मुक्त करने के लिए एक ऐप लॉन्च किया है, उस ऐप का नाम क्या है? तो देखिए उत्तराखंड सरकार द्वारा एक ऐप लॉन्च किया गया है उत्तराखंड को गड्ढा मुक्त करने के लिए, यानी कि उत्तराखंड की जो सड़कें हैं उनको गड्ढा मुक्त करने के लिए, और इस ऐप का नाम है Patch reporting app. अब इस ऐप के थ्रू क्या होगा, 18 मई 2023 को इस ऐप को लॉन्च किया मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने। और इस ऐप के थ्रू देखिए, अगर कहीं पर भी कोई सड़क में कहीं पर गड्ढा होता है तो उसकी फ़ोटो लेकर जो आम नागरिक हैं वो इस ऐप में अपलोड करेंगे और रिपोर्ट जो है दर्ज कराएंगे। उसके बाद उस शिकायत का जो है रिस्पॉन्स सरकार द्वारा दिया जाएगा और वहाँ पर सड़क का मरम्मत का कार्य किया जाएगा। अब ये कितना सक्सेसफुल होगा ऐप इसका पता नहीं, लेकिन उत्तराखंड सरकार और जो उत्तराखंड का PWD department है उसके द्वारा इस ऐप को लॉन्च किया गया है। ऐप का नाम याद रख लीजिए, पैच रिपोर्टिंग ऐप, जो कि गड्ढा मुक्त सड़कों के लिए जो है उत्तराखंड सरकार ने डेवलप किया है। नेक्स्ट है, उत्तराखंड के किस शहर में 25 से 27 मई को G20 सम्मेलन की एंटी करप्शन वॉकिंग ग्रुप की दूसरी बैठक आयोजित की गई। देखिए, हमने पिछली वीडियो में आपका कन्फ्यूजन दूर किया था कि इसका आंसर नरेंद्र नगर है या ऋषिकेश है, तो वो वीडियो में आपने अगर देखी है तो आपको पता चल गया होगा। फिर यहाँ पर एक बार फिर से रिपीट कर देता हूँ। देखिए, जो ऑफिशियल वेबसाइट अगर हम दिखाएं, जो G20 का प्रेस नोट है जो ऑफिशियल वेबसाइट पे है, यहाँ पर जो है इसका जो वेन्यू सेट किया गया है, इसका जो शेड्यूल्ड वेन्यू है वो है ऋषिकेश। ठीक है, अब ऋषिकेश और नरेंद्र नगर जो है काफ़ी पास में है, तो दोनों वेन्यू जो है पूरा एरिया जो है ऋषिकेश, देहरादून और आपका नरेंद्र नगर का जो कि टिहरी का ब्लॉक है, तो ये पूरा G20 के लिए जो है इसको सेट किया गया था। ठीक है, तो यहाँ पर देखिए G20 की जो बहुत सारी विजिटेड प्लेसेस थी उसमें ऋषिकेश भी था और उसमें आपका नरेंद्र नगर भी था। तो जो मेन बैठक हुई थी वो एक होटल में हुई थी जो कि नरेंद्र नगर में स्थित है, जो कि पास में स्थित है ऋषिकेश के। अगर देखिए ऑप्शन में ऋषिकेश होता है तो आप ऋषिकेश टिक करेंगे, ऋषिकेश नहीं होता नरेंद्र नगर होता है तो नरेंद्र नगर टिक करेंगे। दोनों आंसर वैसे सही होंगे अगर आयोग जो है ये क्वेश्चन पूछता है और ऑप्शन में आप ऋषिकेश कर देते हो तो आपके पास जो है ऑब्जेक्शन के लिए ये ऑफिशियल वेबसाइट का प्रेस नोट है। ठीक है, तो दोनों आंसर इसके सही होंगे। बढ़ते हैं आगे अगले प्रश्न की ओर। नेक्स्ट है, 7 मई 2023 को उत्तराखंड के मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने देहरादून में साइबर एनकाउंटर्स पुस्तक का विमोचन किया। इसके लेखक कौन है? साइबर एनकाउंटर्स, तो इस पुस्तक के लेखक हैं ऑप्शन नंबर डी, ए और बी दोनों, राकेश कुमार, जो कि उत्तराखंड के वर्तमान में क्या है, डीजीपी है, उत्तराखंड पुलिस के डीजीपी हैं राकेश कुमार, और ओपी मनोचा, ये जो है डीआरडीओ के वैज्ञानिक हैं, पूर्व डीआरडीओ के वैज्ञानिक हैं। तो इनके द्वारा लिखी गई पुस्तक जिसका नाम है साइबर एनकाउंटर्स, इसका विमोचन 7 मई 2023 को किया गया। एग्जाम में क्वेश्चन बन सकता है कि ये पुस्तक किसने लिखी है, बहुत बार एग्जाम में राइटर्स के नेम पूछे जाते हैं, तो ये आपको याद रखना है। और अगर बात करें अशोक कुमार की, तो उत्तराखंड के पुलिस महानिदेशक हैं, वेल नोन पर्सन है उत्तराखंड में, तो एग्जाम के पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो जाता है। नेक्स्ट है, 13 मई 2023 को उत्तराखंड के मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने किस जिले में श्री अन्न महोत्सव 2023 का शुभारंभ किया? श्री अन्न, श्री अन्न किसको कहा गया है? श्री अन्न कहा गया है मिलेट को, मिलेट यानी कि बाजरा। और 2023 में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के प्रस्ताव पर ही इस ईयर को 2023 के ईयर को मिलेट ईयर जो है, बाजरा ईयर जो है घोषित किया गया है यूएन द्वारा। ठीक है, तो ये आपको पता होना चाहिए। बाकी देखिए ये जो श्री अन्न महोत्सव है इसका आयोजन देहरादून में किया गया था। ऑप्शन नंबर ए इसका सही जवाब है, 13 मई 2023 को। ठीक है, 13 मई 2023 को 4 दिवसीय ये श्री अन्न महोत्सव था, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट है 14 मई 2023 को उत्तराखंड के मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने राष्ट्रीय होम्योपैथिक सम्मेलन होम्योकॉन 2023 का शुभारंभ किया। तो कहाँ पर, किस जगह पर किया, ये क्वेश्चन है। तो इसका सही जवाब है देहरादून में। ठीक है, तो ये भी जो है देहरादून में किया गया है होम्योपैथिक सम्मेलन का आयोजन, और श्री अन्न महोत्सव भी जो है देहरादून में आयोजित किया गया है। बढ़ते हैं आगे अगले प्रश्न की ओर। नेक्स्ट है, राज्य सरकार द्वारा स्मार्ट स्कूल स्मार्ट ब्लॉक कार्यक्रम के तहत किस जनपद में समग्र स्कूलों को स्मार्ट स्कूल में परिवर्तित करने की घोषणा की गई है? तो स्मार्ट स्कूल स्मार्ट ब्लॉक कार्यक्रम के तहत उत्तराखंड का जो चंपावत जिला है, इस जिले में जो स्कूल हैं उनको स्मार्ट स्कूल में परिवर्तित करने की घोषणा उत्तराखंड के मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने 11 मई 2023 को की है। और देखिए आदर्श जिले के रूप में भी इसको डेवलप किया जा रहा है चंपावत जिले को, ये भी आपको पता होना चाहिए। ये आपका सितंबर का करंट अफेयर है। आदर्श जनपद के रूप में किस जनपद को बढ़ावा दिया जा रहा है, तो ये जो है आपका चंपावत जिला है। और चंपावत जिले के ही समग्र स्कूलों को स्मार्ट स्कूलों में परिवर्तित करने की घोषणा उत्तराखंड के मुख्यमंत्री द्वारा की गई है। नेक्स्ट है, उत्तराखंड राज्य में कौशल उन्नयन रोजगार योजना कब लॉन्च की गई? देखिए पूरा जो इसका नाम है कौशल उन्नयन एवं वैश्विक रोजगार योजना। यहाँ पर देखिए वैश्विक शब्द जुड़ा है और इस योजना की शुरुआत होती है 3 मई 2023 को। ऑप्शन नंबर 20 का सही जवाब है। 3 मई 2023 को कौशल उन्नयन वैश्विक रोजगार योजना की शुरुआत उत्तराखंड में की गई उत्तराखंड सरकार के द्वारा। देखिए इस योजना के तहत विदेश में जो नौकरी प्राप्त करना चाहते हैं, इच्छुक जो अभ्यर्थी हैं, इच्छुक जो छात्र हैं, उनको जो है विदेश में रोजगार उपलब्ध कराने में सहायता प्रदान की जाएगी। तो सरकार ने जो है इस प्रकार की एक योजना लॉन्च की है। तो विदेशों में अगर आपको नौकरी चाहिए तो सरकार जो है इसमें आपको सहायता प्रदान करेगी। बढ़ते हैं आगे। नेक्स्ट है, जमरानी बांध बहुउद्देशीय परियोजना किस जिले में प्रस्तावित है? जमरानी बांध परियोजना ये आपने पहले भी सुना होगा, एग्जाम में क्वेश्चन बन चुका है। तो रिसेंट में देखिए चर्चा में था और ये जो बहुउद्देशीय परियोजना है ये स्थित है नैनीताल जनपद में। ठीक है, तो नैनीताल जनपद में देखिए हल्द्वानी के पास में जो गौला नदी है उस पर ये प्रस्तावित बहुउद्देशीय परियोजना है जमरानी बांध परियोजना। तो चर्चा में इसलिए था क्योंकि देखिए यहाँ पर जो कुछ परिवार हैं या कुछ आपके घर हैं उनको विस्थापित किया जाएगा, उनको यहाँ से जो है रीलोकेट किया जाएगा अदर स्थान पर। तो उसके लिए जो है नई भूमि जो है सरकार ने प्रस्ताव इसका पास कर दिया है, मंजूरी दे दी है। और ये नई भूमि देखिए उधम सिंह नगर में होगी, यहाँ पर इनको विस्थापित किया जाएगा। तो यहाँ पर देखिए जमरानी बांध परियोजना के तहत 6 गांवों के 1323 परिवारों का पुनर्वास किया जाना है। तो जमरानी बांध परियोजना किस जनपद में स्थित है? नैनीताल जनपद में। और किस नदी पर ये बहुउद्देशीय परियोजना बनने जा रही है, प्रस्तावित है? गौला नदी पर, ये आपको याद रखना है। बढ़ते हैं आगे।
नेक्स्ट है 7 मई 2023 को देश में बीआरओ के पहले कैफे का वर्चुअली उद्घाटन किया गया है। तो कहाँ पर ये बीआरओ ने कैफे अपना ओपन किया है? तो इसका सही जवाब है option number A Pandukeshwar. Pandukeshwar कहाँ पर स्थित है? पांडुकेश्वर स्थित है चमोली जनपद में और यहीं पर जो है बीआरओ यानी कि बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन ने अपना पहला कैफे ओपन किया है। ठीक है, इसका उद्घाटन देखिए बीआरओ के 64वें स्थापना दिवस पर रक्षा राज्य मंत्री अजय भट्ट द्वारा किया गया है। तो इतना आपको याद रखना है, बीआरओ का जो पहला कैफे है ये ओपन हुआ पांडुकेश्वर में, जो कि चमोली जनपद में स्थित है। आगे देखिए कुछ अन्य महत्वपूर्ण करंट अफेयर के क्वेश्चन मई मंथ के डिस्कस कर लेते हैं। रस्किन बॉन्ड ने लिखी the golden year पुस्तक। The golden years इस पुस्तक के लेखक हैं रस्किन बॉन्ड। करंट अफेयर का क्वेश्चन है। 19 मई 2023 को इसका विमोचन किया गया था और इस पुस्तक के लेखक हैं रस्किन बॉन्ड। देहरादून में सतत भूमि प्रबंधन के लिए उत्कृष्टता केंद्र का उद्घाटन किया गया। भारत के पर्यावरण वन एवं जलवायु मंत्री भूपेंद्र यादव द्वारा 20 मई 2023 को देहरादून में सतत भूमि प्रबंधन के लिए उत्कृष्टता केंद्र का उद्घाटन किया गया। तो एग्जाम के पर्सपेक्टिव से आपको याद रखना है कि सतत भूमि प्रबंधन के लिए उत्कृष्टता केंद्र का उद्घाटन कहाँ किया गया है? देहरादून में किया गया है। अगला है सितारगंज में प्रस्तावित प्रदेश का पहला इंटीग्रेटेड एक्वा पार्क। तो प्रदेश का पहला एक्वा पार्क ये कहाँ पर प्रस्तावित है? तो ये प्रस्तावित है सितारगंज में। ठीक है, तो धामी सरकार ने इस पार्क की स्थापना के लिए जो है 41 एकड़ राजस्व विभाग की भूमि को जो है मत्स्य विभाग को हस्तांतरित किया है। ठीक है, तो पहला जो इंटीग्रेटेड एक्वा पार्क बनेगा वो बनेगा सितारगंज में, जो कि उधम सिंह नगर जनपद में स्थित है। पंडित भैरव दत्त धुलिया पुरस्कार ये पत्रकार को दिया जाता है और ये पुरस्कार देखिए 2023 में दिया गया है जय सिंह रावत को। आपको याद रखना है जय सिंह रावत को पंडित भैरव दत्त धुलिया पुरस्कार 2023 से सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट है बाबा केदार के धाम में स्थापित होगा 60 क्विंटल वजनी कांसे का भव्य ओम। तो एक भव्य ओम की आकृति जो स्थापित होगी केदारनाथ मंदिर में, जो कि 60 क्विंटल का हुआ। इससे पहले देखिए आदि गुरु शंकराचार्य की 12 फीट ऊंची मूर्ति का अनावरण भी जो है मोदी जी द्वारा वहां पर किया गया था। तो अभी यहाँ पर देखिए एक कांसे का बना हुआ भव्य 60 क्विंटल का ओम स्थापित किया जाएगा। अगला देखिए सोमनाथ मेला मासी 2023। तो देखिए सोमनाथ मेला देखिए ये उत्तराखंड में लगता है। कहाँ पर? उत्तराखंड के अल्मोड़ा जनपद के मासी में। ठीक है, तो मासी में देखिए सोमनाथ मेला लगता है बैसाख के महीने में। तो ये आपको याद रखना है सोमनाथ मेला किस जनपद में लगता है, तो अल्मोड़ा जनपद में लगता है सोमनाथ मेला। तो ये थे उत्तराखंड करंट अफेयर मई मंथ के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। I hope ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। तो ये है इस वीडियो का end. Thanks for watching and God bless you all.